हेलो एंड welcome, आप सभी लोगों का EduCare में स्वागत है। हम यहाँ पे आज डिस्कस करने जा रहे हैं जो UK triple S C Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विज्ञप्ति निकाली गई 142 पदों के बारे में। तो उसमें जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होंगी आप तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे। इससे पहले जो वीडियो हमने अपलोड की है उसमें एक सौ अट्ठावन पद है स्टेनो के, तो आप उसमें भी आप देख लीजिए। ये दूसरी विज्ञप्ति है, इसमें उत्तराखंड शहरी विकास विभाग के अंतर्गत विभिन्न निकायों में पालिका अपकेंद्रीय सेवाओं के लेखा लिपिक यानी जितने भी लेखा लिपिक हैं उसमें टोटल 142 पद हैं। तो इसमें देख लीजिए जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होगी इसमें हम डिस्कस करेंगे। ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि है वो इकतीस सात दो हज़ार बीस है और लास्ट डेट जो आपकी है आवेदन तिथि की वो है चौदह नौ दो हज़ार बीस। इसमें आप जो शुल्क भरेंगे नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड से वो सोलह नौ दो हज़ार बीस तक भर पाएंगे। चलिए इसमें देख लेते हैं कुल पद एक सौ बयालीस हैं और इसमें जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी तो इसमें देखो कि इन पदों पर चयन प्रक्रिया भी दो चरणों में होंगी। जैसे हमने उसमें स्टेनो में बताया गया था, उसमें क्या था कि पहले लिखित परीक्षा, उसके बाद आपको टंकण के लिए या फिर जो आशुलिपि है उसके लिए बुलाया जाएगा। तो इसमें प्रथम चरण में लिखित परीक्षा होगी और लिखित परीक्षा में मेरिट के आधार पर चयनित अधिकारी कोई टंकण परीक्षा ली जाएगी। मतलब इसमें भी क्या है, टाइपिंग बहुत ज़रूरी है। तो आप इसमें देख लीजिए जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी। पदनाम लेखा लिपिक है, कुल पद 142 हैं। ये अलग अलग विभाग के नाम दे रखेंगे, नगर निगम देहरादून, नगर निगम हरिद्वार, रुड़की, काशीपुर, ठीक है। और जितने भी जो महत्वपूर्ण चीज़ें उन्हीं के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर हम एक एक चीज़ को उठा के चलेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, जिसमें आपका भी काफ़ी टाइम लगेगा। ये सब जि, जिन जिन चीज़ों पे, जिन जिन जगह पर लेखा लेखक की भर्ती खाली है वहाँ पर दिया गया है। चलिए यहाँ पर आ, ये है वेतनमान, जो वेतनमान दिया गया है वो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ लेवल थ्री है। राजपत्रिक है, अंशदायी पेंशन युक्त है। इसमें एक चीज़ जो महत्वपूर्ण है कि शैक्षिक अर्हता, अनिवार्य अर्हता क्या होगी, तो केंद्र अथवा राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए और इंटरमीडिएट भी कॉमर्स से होना चाहिए, ठीक है। जिससे सिर्फ कॉमर्स के विद्यार्थी क्या कर पाएंगे, इसको आवेदन कर पाएंगे। कॉमर्स ही होना चाहिए, ना तो आपका साइंस या आर्ट वाले नहीं चलेंगे। और दूसरा, टंकण में चार हज़ार की की डिप्रेशन आपकी होनी चाहिए। और अधिमानी के लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने वाले जो इसमें जो एज में बड़ा होगा उसको क्या कर दिया जाएगा, ऊपर रख दिया जाएगा। तो इसमें जो महत्वपूर्ण है कि आपके पास इंटरमीडिएट होना चाहिए और इंटरमीडिएट भी कॉमर्स से होना चाहिए। अगर आपकी कॉमर्स कॉमर्स स्ट्रीम है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। फिर लिखित परीक्षा हेतु पद के अनुसार पाठ्यक्रम, तो पाठ्यक्रम देख लेना कि इसमें पाठ्यक्रम अलग होगा। आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि इसमें अगर कॉमर्स विषय से लिया गया, सिर्फ कॉमर्स वाले हैं, तो इसमें वो जनरल पेपर वाला सिलेबस नहीं होगा। तो चयन के लिए 100 अंकों की 2 घंटे की एक वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगी और वस्तुनिष्ठ में कॉमर्स विषय पर आधारित प्रश्न पत्र होगा। यानी आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे ट्वेल्थ लेवल का जो पाठ्यक्रम है वो नहीं है, इसमें हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी ऐसा कुछ नहीं आएगा, बल्कि क्या है सिर्फ कॉमर्स विषय पर आएगा। और आपको पता है कि UKSSSC कुछ ही दिन बाद क्या करता है, कर देता है, अपने जो सिलेबस है सिलेबस वेबसाइट पर प्रसारित कर देता है, तो उसके अलग से वीडियो आपको दे दी जाएगी। तो इसमें आगे देख लेते हैं कि जो महत्वपूर्ण चीज़ इसमें देखो कि आयु की गणना निश्चायक तिथि 1 जुलाई 2019 से आपकी आयु की गणना की जाएगी और 1 जुलाई 2019 को आपकी न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 42 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, तो आपकी आयु मतलब 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और 42 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। ये कुछ स्थितियों में क्या होता है कि जैसे अनुसूचित जाति या जनजाति के लोगों को क्या दिया जाता है, मतलब रिलैक्सेशन दिया जाता है। फिर इसमें और इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपको क्या करना है, ओटीआर आपने एक बार ओटीआर भर देना है, आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन हो जाएगा W W W dot S S C triple S C dot U K dot G O in पर, तो आपकी एक प्रोफाइल क्रिएशन हो जाएगी। प्रोफाइल क्रिएशन होने के बाद आप क्या कर पाएंगे, किसी भी फॉर्म के लिए आप क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। एक चीज़ है कि इसमें जो महत्वपूर्ण वो है कि अभ्यर्थियों को निम्नलिखित परीक्षा शुल्क जमा करना होगा। वही चीज़ है कि अनारक्षित सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन सौ रुपये है, अनुसूचित जाति के लिए 150, अनुसूचित जनजाति के लिए 150 और उत्तराखंड दिव्यांग या फिर आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है उनके लिए एक सौ पचास रुपये रखा गया है। चलो फिर जैसे आप ओटीआर भर लेंगे तो ओटीआर भरने के बाद आप क्या कर पाएंगे, इसे फाइनल सबमिशन कर पाएंगे। जब भी आप ओटीआर भरे तो उस समय ध्यान रखिए अपने नाम, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, जन्मतिथि है या फिर जो शैक्षिक योग्यता है, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें तो हम क्या कर सकते हैं उसको मतलब अपडेट कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें अपडेट नहीं हो पाती हैं, उसके लिए अलग से आपको रिक्वेस्ट भेजनी पड़ती है। तो ध्यानपूर्वक आप ओटीआर भरें। इसमें जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो यहाँ पर लगभग लगभग हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको इस विज्ञप्ति से संबंधित किसी भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। ये पूरी की पूरी विज्ञप्ति हम आप क्या करेंगे, इसको टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे, तो आप वहाँ से इसको पढ़ सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसको UKSSSC की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, take care.